सब्सक्राइब तो वाब इंस्टिटूट और इंट्रनेशनल एजुकेशन अबाउट कम्प्यूटर्स और टेक्निकल्स है दियर स्टूदेंट ये वीडियो प्रिफियस पार्ट का कॉंटिनेशन है सो कांटली इस वीडियो को देखने से पहले आप इसके प्रिफियस पार्ट को देख ले प्रिफियस वीडियो में हमने अप्लिकेशन को डेवलप करना शुरू किया था वो कम्प्लीट नहीं हुआ था इसलिए हम इस वीडियो में उसे कम्प्लीट करने वाले हैं हमें क्या करनी है even और odd number find करने वाली application को develop करनी है तो जो two से पूरी तरह divisible हो जाती है उन्हें कहा जाता है even number और जो two से divisible नहीं होती है उन्हें कहा जाता है odd number तो यहां पे आपको condition pass करके check करना होगा कि user ने जो type किया है अगर वो odd है तो message display हो कि user का number odd number है अगर user ने type किया है even number तो message display हो even number तो simply हम true और false conditions को define करने के लिए ifils statement का use करेंगे simply जो हम truly चाहते हैं वो हम if में define करेंगे उसका ठीक उल्टा automatic else produce करेगा अगर हमने if में define कर दिया सिर्फ even number के लिए तो automatic else odd number ही produce करेगा आप ध्यान दे if का syntax कुछ ऐसा होता है else का syntax कुछ ऐसा होता है parenthesis सिर्फ if के पास होती है जिसकी वज़ा से आप जो चाहते हैं उसकी condition आप if में ही define कर सकते हैं else ठीक इसका उल्टा जो आपने define किया होगा condition के रूप में parenthesis के अंदर वो else के द्वारा produce हो जाएगी लेकिन ध्यान दे जो if में होगी उसका automatic opposite else produce करेगी तो अगर मैं define कर दू x modular operator 2 तो क्या मतलब है इसका x में 2 से divide हो जाएगी x में क्या होगा user के द्वारा type किया गया value तो इसका मतलब है user जो भी value type करेगा उसमें 2 से divide होगी और reminder return आएगी तो अगर reminder 0 के बड़ा बड़ है तो क्या मतलब हुआ इसका 2 से पूरी तरह से divisible हो चुकी है तो वो क्या होगा even number तो simply मैं यहाँ पे इस तरह से expression define करता हूँ तो इसका मतलब हुआ अगर x में 2 से divide करने के बाद reminder 0 आती है तो automatic even number ही होगा क्योंकि यह जो modular operator है reminder में 0 कब produce करेगा जब कोई number पूरी तरह से 2 से divisible हो जाएगी तब तो यह जो आप operator देख रहे हो इसे कहा जाता है is equal to operator यह आपको आगे पढ़नी है यह define करता है कि क्या यहाँ जो produce हुई है वो इसके बढ़ाबर है या नहीं तो automatic अगर 2 से भाग देने के बाद 0 के बढ़ाबर आएगी value तो even number ही होगी तो simply अगर ऐशा हो गया तो result मुझे यहाँ पर produce करना है कि user का number even है तो यहाँ पर result कैसे produce होगी simply आपे काम करो एक paragraph element को set करके empty छोड़ दो okay id attribute से इसमें आपको value define कर लो simply मैंने इसका value रखा result okay id attribute से result value देने का मतलब है कि मैं java script के सब्दों में इससे select करके यहाँ पे कुछ लिख पाऊंगा तो जो result मुझे produce करना है उस result को मैं इस paragraph के अंदर जाकर write करूंगा तो automatic यहाँ पे ही result produce होगी simply मैं जाता हूँ if की body में यहाँ select कर लेता हूँ उस element को जिसके अंदर मुझे result write करनी है तो simply मैं यूज करूंगा document.getElementById method का और select कर लूँगा result value को तो क्या मतलब हुआ इसका टेकनिकली हमने p element को select कर लिया है कौन से p element को जिसमें id attribute की value result है अब हमें क्या करना है internally इस p element के अंदर जाकर java script के सब्दों में write करनी है तो ध्यान दे element के अंदर जाने के लिए dot innerhtml output possibility का उप्योग करते है अब element के अंदर आप चाह चुके हो आप जो write करना चाहते हो वो आप dual code के अंदर write करके इन्हें terminate कर दोगे तो simply मैं write करना चाहता हूँ number is even लेकिन ध्यान दे ये कब काम करेगी जब two से divide होने के बाद उसकी reminder zero के बड़ापड होगी तब लेकिन जब reminder zero के बड़ापड नहीं होगी तो automatic else काम करेगी क्यों? क्योंकि else जो है वो if के condition का ठीक opposite काम करता है तो condition में आपने define किया है कि reminder zero के बड़ापड होना चाहिए तो else में इसका उल्टा क्या produce होगा कि reminder zero के बड़ापड नहीं होना चाहिए तो अगर reminder zero के बड़ापड नहीं है two से divide करने के बाद तो इसका मतलब क्या हुआ? वो two से divisible पुरी तरह शे नहीं हुआ है और जो number two से divisible पुरी तरह नहीं होगा वो odd number ही कहलाएगी हमारी coding complete हो गई अब हमें क्या करनी है? result कैसे पानी है? किसी content पे click करने के बाद या input करने के बाद तो मैं चाहता हूँ कि मैं जैसे जैसे input करूँ वैसे वैसे result प्रोडूश हो तो simply आपको क्या करना होगा? आपनी जो function create किया है एप के नाम का इस function को on input event या attribute के साथ call करना होगा तो simply मैं जिस input field में data type कर रहा हूँ उस input field में मैंने यूज किया है on input attribute का और इसमें मैं call करूँगा app function को जैसे ही आप इसमें data input करोगे app जो function है वो call हो जाएगी और इसके अंदर की instruction execute हो जाएगी simply मैंने save कर लिया run करके check करता हूँ कि result produce होता है या नहीं मैं type कर रहा हूँ 1,2 आप देखो 2 से पूरी तरह divisible है इसलिए यहाँ पे result produce हुआ number is even अगर मैं type कर दो 127 तो automatic produce होगी number is odd क्यों क्योंकि 127 2 से पूरी तरह divisible नहीं होगी तो आपने देखा किस तरह की छोटी सी application आपने बनाई तो यह application अभी तक complete नहीं है मैं चाहता हूँ कि यह जो application है जिसको मैंने ट्रिपल डी के नाम से save किया है इसको मैं computer के software के लायक बनाऊ या android के application के लायक बनाऊ जिस पे click करते ही पहले यह install हो फिर यह काम करे फिर मैं चाहूँ तो control panel से इसे uninstall भी कर चकूँ तो software की पूरी functionality आपको channel पे introduce नहीं होगी इसलिए मैं आपको recommend करता हूँ कि completely अगर software development के process को आप शीखना चाहते हैं तो description में software engineering का link मिलेगा kindly आप वहाँ पे click करके मेरे course को join कर सकते हो course काफी की फायती है trademark affiliated certificate भी आपको मिलेगी और institution से आपको अच्छी खासी companies में भी placement मिलेगी okay so जो मैंने आपको recommend किया है currently उस पे ध्यान दे और video perfections लगा हो तो video को like जरूर करे अपने friends में जरूर share करे कोई problems या queries है तो comment box में write करे या मुझे whatsapp पे join करे so kindly मेरे teaching experience को promote करे मेरे channels को subscribe करना ना भूले और subscribe करने के बाद bell button पे click करे so stay tuned to our channel guys thanks for watching my video have a great day subscribe to app institute and get the international educations about computers and technical science